हमारे लिए यह जानना बहुत दिल्चस्प होगा कि देश के प्रसिद्ध संत मुरारी बापु द्वारा गणिकाओं के मदद के लिए कैसे अभियान चलाया गया जी हाँ भक्त माल परिसर के अनुराग और माधुरी से भरे कथा मंड़प में नेराश्य के भाव से जीवन यतित करने वाली गणिकाओं की सामाजिक स्वीकारिता और उद्धार के लिए मुरारी बापु ने आवहान किया उनके इस आवहान पर देश विदेश से मदद शुरू हो गई और चार करोड रुपे चुटा लिए गए सबसे पहले संत मुरारी बापु ने अपने पास से 11 राख रुपे दिये और इसके बाद उन्होंने आवहान किया कि गणिकाओं के मदद के लिए हाथ बढ़ाए जाए और दो ही दिनों में चार करोड अरतीस लाख रुपे की राशी खटा हो गई इसमें से अकेले एक करोड रुपे का सहयोग इंग्लेंड के रमेश भाई सच्देव के God in my silent partner foundation द्वारा दिया गया जबकि काउन लाख रुपे कथा के एजमान शुबावु द्वारा दिये गए एक काउन लाख रुपे की कोलकाथा के मनोज मुदी foundation ने दिये कहा जा रहा है कि इस राशी से गणिकाओं की मदद की जाएगी बाबु ने यह कहा कि उन्होंने गणिकाओं के उद्धार के लिए आर्थिक सहयोग का आवहान किया था ताकि समास से अलग थलग इस वर्ग की महिलाओं को एक अच्छा जीवन दिया जा सके